हेलो दोस्तों ईएफए लर्निंग के नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम IEX या Indian energy exchange इसके बारे में बात करेंगे। हम समझेंगे कि ये स्टॉक क्या लॉन्ग टर्म के लिए है कि नहीं। क्वार्टर फोर के नतीजे आए हैं, बहुत ही रिसेंट में आए हैं, उसको हम जानेंगे। और IEX का जो बिजनेस है बहुत ही यूनिक बिजनेस मॉडल है। इस यूनिक बिजनेस मॉडल को भी दोस्तों हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम आपको रिजल्ट के बारे में बता देते हैं। देखिए यहां पर इंपॉर्टेंट, यहां पर हमको ध्यान देना है। ये देखिए ये वाले पॉइंट में ये दोनों जगह पर ध्यान देना है दोस्तों। फाइनेंशियल ईयर 20 है, फाइनेंशियल ईयर 21 है, ये पिछले साल का और ये इस साल का। तो आप रेवेन्यू देख सकते हैं 297 करोड़ से 356 करोड़ हुआ है, मतलब 19% के आसपास रेवेन्यू बढ़ा है। फिर आप देखिए एबिटा जो है 242 करोड़ से 289 करोड़ हुआ है, तो एबिटा भी बढ़ा है। और फिर हम देख सकते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, 175 करोड़ से 206 करोड़ बढ़ा है, तो प्रॉफिट भी हम देख पा रहे हैं यहां पर बढ़ा है। अब देखिए क्वार्टर की ही बात करें तो ये 61.5 करोड़ का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, अब मैं प्रॉफिट पर ध्यान दे रहा हूं। और पिछले साल जनवरी फरवरी मार्च जब 2020 का समय था तो 45 करोड़ का प्रॉफिट था। तो ओवरऑल 15 से 20% का हर पैरामीटर पर ग्रोथ हमको दिख रहा है। स्ट्रॉन्ग बिजनेस मॉडल है और वो चीज हमको दिख रही है। थोड़े से अब आंकड़ों पर हम नजर डाल देते हैं। इलेक्ट्रिसिटी वॉल्यूम्स, आपको मैं आऊंगा थोड़ी देर के बाद में। 37% इलेक्ट्रिसिटी वॉल्यूम बढ़े हैं। पैट जो हमने बात की 17% तक बढ़े हैं दोस्तों, वही 205 करोड़ के आसपास। मार्जिन जो है 58% तक बढ़े हैं। एबिटा ग्रोथ जो हमने देखा 289 करोड़ तक बढ़ा है, ये भी देखिए 19.19% के आसपास रेवेन्यू बढ़ा है। तो ओवरऑल 15 से 20% रेवेन्यू आप बोलिए, एबिटा बोलिए, प्रॉफिट बोलिए, सब जगह बढ़ा है। अर्निंग पर शेयर जो है वो भी इंक्रीज हुई है 17%। अब दोस्तों Indian energy exchange 2008 से है और अभी हम देख पा रहे हैं 32% का ग्रोथ हो रहा है। बिजनेस मॉडल को हम समझें उससे पहले ये समझना बहुत जरूरी है किस हिसाब से ये ग्रोथ हो रहा है। इनके बिजनेसेस का 32% सीएजीआर के हिसाब से ग्रोथ का मतलब हो रहा है दो साल और कुछ महीने में बिजनेस डबल हो रहा है, आप इसको ऐसा समझ सकते हैं। तो ये एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है जो हम देख पा रहे हैं पिछले 12 सालों में। अब कंपनी क्या करती है, देखिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे आपको स्टॉक लेना है तो आप क्या करते हैं, किस एक्सचेंज में जाते हैं, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, बीएसई में जाते हैं, आप अपना स्टॉक खरीदते हैं या बेचते हैं, ठीक है।
वैसे ही इलेक्ट्रिसिटी को खरीदना हो या बेचना हो, शायद ये आप और हम नहीं करते हैं, ये कौन करता है? ये बड़े-बड़े लोग करते हैं। कौन? जैसे डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियाँ हो गई, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज हो गई, तो उनको भी इलेक्ट्रिसिटी खरीदनी है या बेचनी है तो उनको भी एक एक्सचेंज चाहिए। तो सेम चीज Indian energy exchange को आप समझ सकते हैं। तो ऑटोमेटेड और ट्रांस, ट्रांसपेरेंट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जो इलेक्ट्रिसिटी रिन्यूएबल्स एंड सर्टिफिकेट्स का है। दोस्तों आप इतना समझ जाइए, आप कभी भी बीएसई एनएसई के एग्जांपल के साथ, तो मुझे लगता है Indian energy exchange के बारे में हम बहुत कुछ समझ चुके हैं। अब देखिए, मैं आपको मैं डिटेल में यहाँ आता हूँ, बत्तीस परसेंट ये सब चीजें तो हो गई है। अब देखिए, जैसे मैंने बताया, हम लोग तो यहाँ पर ट्रेड करते नहीं है, Indian energy exchange का भी अगर लॉग इन करें तो ऐसा हम लोग तो नहीं कर पाएँगे। इंडस्ट्रीज 4400, डिस्ट्रीब्यूशन यूटिलिटीज, अब देखिए आपके घर में समझ लीजिए अलग-अलग कंपनियों का, अलग-अलग कंपनियाँ या आपकी जो भी गवर्नमेंट है, कहीं पर भी आप रहते हो, वेस्ट बंगाल में है तो W B S C D C L है, गुजरात में U G V C L, M G C L, तो ये सब चीजें हैं, अलग-अलग मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। टाटा के भी है, अदानी के भी है, तो ये सब डिस्ट्रीब्यूशन यूटिलिटीज है, 55 से ऊपर है, 500 से ज्यादा जनरेटर्स हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो ये सब जो है इनके कस्टमर बेस बनते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी खरीदते हैं या बेचते हैं, और उनके लिए जो एक्सचेंज है वो है Indian energy exchange. अब दोस्तों बात यह है, एक्सचेंज तो अभी 10-12 साल पहले आए हैं, तो क्या एक्सचेंज की भूमिका भविष्य में रहेगी? तो उसको समझते हैं। देखिए पहले क्या होता था, बाईलेटरल एग्रीमेंट होते थे, दो पार्टी होती थी खरीदने बेचने की, वो अपना खरीद बेच करती थी, तो वो एक थी। फिर एक डीएसएम होते थे। अब देखिए ये है सबसे लेटेस्ट आंकड़े, चौसठ, जी हाँ चौसठ बिलियन यूनिट अभी एक्सचेंज के द्वारा अभी जो भी है पावर का जो एक्सचेंज हो रहा है, जो कि घट रहा है बाइलेटरल में 35 और यहाँ पर डीएसएम में 19, मतलब 54, मतलब जो एक्सचेंज का जो परसेंटेज है वो 50% से ज्यादा है, मतलब एक्सचेंज जो है वो और ज्यादा यूजफुल हो रहा है। और दोस्तों ये जरूरी भी है, आप इसको ऐसा समझिए, पहले, पहले क्या होता था, समझ लीजिए आपके पास बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज नहीं हो तो बायर और सेलर कहाँ से ढूंढेंगे। अभी हमको इंटरनेट में भी नहीं पता है, बायर हो सकता है नई दिल्ली में और सेलर हो सकता है कोलकाता में, हमको ये सब नहीं पता है। तो लेकिन बायलेटरल में क्या होता, हमको बायर ढूंढना पड़ता, सेलर ढूंढना पड़ता, अभी भी अनलिस्टेड में ये सब चलता रहता है। तो ये सब चीजें अभी बहुत कम हो गई है। आप देखिए 48 था 4 साल पहले, जो कि यहाँ पर 56 प्लस 24 लगभग 70 था। तो अभी हम देख पा रहे हैं कि एक्सचेंज की भूमिका बढ़ रही है।
डेली का जो स्टॉक प्राइस है वहाँ पर मैं नहीं जा रहा हूँ दोस्तों, स्टॉक प्राइस ऊपर नीचे यहाँ पर होता रहता है, बिजनेस को समझना ज्यादा जरूरी है। अगर हम पूरे भारत की बात करें तो भारत में पावर मार्केट बहुत ही नेसेंट स्टेज में है, छह परसेंट के आसपास ही है, जबकि आप नॉर्डिक कंट्रीज को आप देखिए नब्बे परसेंट यहाँ पर पावर मार्केट जा चुकी है। आप तीस से अस्सी परसेंट हम देख सकते हैं डेवलप्ड कंट्रीज जो है, जैसे जर्मनी है, यूके है, नेदरलैंड्स है, स्विट्जरलैंड है, बेल्जियम है, तो इन सब जगह में पावर, तो अभी क्या होगा, और भी ज्यादा पावर सेक्टर को डीपन होने की गुंजाइश है। अब देखिए स्टॉक कुछ भी रिएक्ट कर सकता है रिजल्ट्स के बाद, बहुत बार प्रॉफिट बुकिंग होती है अच्छे नतीजों के बाद, बहुत बार बहुत ज्यादा अच्छे नतीजे आए तो भी नीचे गिरता है, कभी-कभी बहुत खराब नतीजे आए लेकिन उम्मीद से बेहतर आए तो स्टॉक बढ़ भी सकता है। मार्केट तो रोज अप डाउन होता रहता है, उस पर कभी भी फंडामेंटल इन्वेस्टर जाते ही नहीं है। छह महीने का ऑलरेडी अस्सी परसेंट से ऊपर का रिटर्न कंपनी दे चुकी है, तो प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकती है, बहुत सारे रीजंस हैं। बट अगर आप IEX as ए बिजनेस देखें तो पावर सेक्टर अगर आपका ग्रो यहाँ भारत में करता है, एक्सचेंजेस यहाँ पर ग्रो करेंगे ही, ये नेचुरली है। क्यों? देखिए अगर आप यहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज की बात करें, डीमेट अकाउंट अगर खुलते हैं, अब हम बात करते ही हैं, डीमेट अकाउंट अगर ज्यादा से ज्यादा खुले, ज्यादा से ज्यादा ट्रेडिंग होगी तो कहीं ना कहीं एनएससी और बीएसई को भी तो फायदा होगा। सेम चीज यहाँ पर भी इंडिया एनर्जी एक्सचेंज में भी लागू पड़ती है दोस्तों। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है जो हम देख पा रहे हैं। शॉर्ट शॉर्ट टर्म जो मार्केट है वहाँ पर आप यहाँ पर तीस परसेंट का indian energy exchange का जो है एक्सचेंज मार्केट का पूरा एक तरीके से होल्ड था, तीस परसेंट था, जो कि अभी फिफ्टी फोर परसेंट हो गया है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, देखिए टू पॉइंट नाइन परसेंट ही था और वो अभी सिक्स पॉइंट वन परसेंट है, तो अभी भी बहुत गुंजाइश है शॉर्ट टर्म मार्केट में भी ग्रोथ होने की, और वो चीज हम indian energy exchange में देख पा रहे हैं। रिस्क भी है क्योंकि पावर सेक्टर है, पावर सेक्टर में अलग-अलग रेगुलेटरी रिस्क भी है जो हमने देखी है। पावर सेक्टर के बहुत सारी जो गवर्नमेंट कंपनीज है, पीएसयूज हैं, उन्होंने बहुत अच्छा रिटर्न भी नहीं दिया है इन्वेस्टर्स को पिछले कुछ सालों में, हमने वो देखा भी है। तो ओवरऑल ये हमने एक एनालिसिस के जरिए, बेसिक एनालिसिस के जरिए indian energy exchange के बिजनेस को समझने की कोशिश की है, इसके रिजल्ट को समझने की कोशिश की है। रिजल्ट जो आए हैं स्ट्रॉन्ग रिजल्ट आए हुए हैं दोस्तों। बाकी आप भी अपने व्यूज जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। डीमैट अगर अकाउंट आपने नहीं खोला है तो नीचे दी गई लिंक से आप डीमैट अकाउंट भी अपना ओपन कर सकते हैं दोस्तों। आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।